तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे यामाहा MT15 जो BS6 compliant engine के साथ लाँच हुआ है 20 December को इंडिया में तो देखेंगे इस वीडियो में बाइक में क्या क्या changes आपको दिखने को मिलेगी तो यहाँ पे looks के मामले बहुत interesting changes है इस बाइक में बन रही है इस वीडियो में हमारे साथ वी तो शेयर माइज तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते गारी का look में तो looks में अगर जाएंगे आप तो यहाँ पे completely एक new look मिलेगा नियोन औरेंज के साथ और साथ में यहाँ पे red finish भी हमें दिखने को मिलेगी इस bike में तो और अगर features की बात करें तो कोई भी changes है ने इस bike में पहले जो model था सेम चीज आपको इस bike में भी दिखने को मिलेगी लेकिन engine जो है क्योंकि यह BS6 है तो यहाँ पे specification में change हुआ है तो चलिए देखते engine में आपको कैसा power or torque output मिलेगा तो यहाँ पे power or torque में BS6 के कारण reduction दिखने को मिलेगी आपको तो आपको पहले जो power मिलता था R15 में जो सेम इंजिन यूज होता था या फिर MT15 में पुरानी इंजिन BS4 मोडल तो वहाँ पे आपको मिलेगी बस 18.7 horsepower at 10,000 rpm और torque की बात करें तो पहले मिलते थी 14.7 Nm at 8500 rpm तो अभी आपको मिलेगी 14.1 Nm at 8500 rpm तो अभी आप देख सकते कि R15 में जो हमने वीडियो बना था पुराना वीडियो आई बटन में लिंक है आप चेकाउट कर सकते हो उसमें भी सेम power figure दिखने को मिला था BS6 आने के बाल तो अभी इस गारी में भी आपको सेम power figure दिखने को मिलेगी तो इसके वज़े से performance में आप ऐसे नेगलीजी भली मान सकते हो कि चेंजेस आई होगी क्योंकि पहले जितना एग्रेसिव था ये बाइक अभी भी वैसा ही रहेगा साथ में यहाँ पे यहामा की तरफ से स्कूटी भी लंच हुआ है एक जो आया है BS6 लेक्स कन्फिगरेशन के साथ तो आगे आने वाले वीडियो में आप देखेंगे वो कौन-कौन से फीचर्स के साथ आएगी तब तक के लिए बने रही है हमारे साथ इस वीडियो में इतना इता देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया थैंक यू for watch